नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar में आपके साथ गोपाल कुमार। अभी मौजूद हैं मंझौल पंचायत एक में, जो कि यहाँ के मुखिया पद के उम्मीदवार डोली कुमारी जी के पति अनुराग जी मेरे साथ मौजूद हैं। थोड़ा इनसे कुछ खास बातचीत करते हैं, आगे की इनकी रणनीति क्या है। सर, आगे की आपकी रणनीति क्या है?
नमस्कार। पहले begusarai today की आगे की रणनीति, अगर जनता मौका देती है तो निश्चित रूप से पहला काम शिक्षा और स्वास्थ्य पर किया जाएगा। और यहाँ के पंचायत में शिक्षा नहीं हो के कारण होने के कारण योजना क्या आता है क्या नहीं आता है लोगों को पता नहीं चल पाता है, और लोग जो बोलता है उसी मुताबिक लोग बेचारे अपने अंदर सिमट कर रह जाते हैं। निश्चित रूप से शिक्षा और स्वास्थ्य को हम प्राथमिकता देंगे पहले, और उसके बाद शिक्षा, रोटी, कपड़ा और मकान, ये मेरा टर्म रहेगा। क्या कोरोना के समय से और पिछले मुखिया जी के जो भी रहे हमारे प्रत्याशी, जो पिछले जीते हुए प्रत्याशी थे, अब क्षेत्र में जाकर घूम सकते हैं। उन्होंने जनता के विश्वास के साथ विश्वासघात किया सीधा से, और जनता त्राहिमाम है। लगता है पंचायत अब अंदर से घूमिए तो लगेगा कि मंझौल एक का पंचायत जो है ना, लगेगा कि 20 साल पुराना कहाँ से कहाँ पहुँच गया, दुनिया कहाँ से कहाँ चली गई, लेकिन ये पंचायत ठहर गया था। शायद लगता है किसी के इंतज़ार में था। अब देखते हैं, हाँ, शुरुआत मेरे समझ से अच्छा होगा, अच्छा अच्छा से करेंगे शुरुआत, क्योंकि बहुत लोगों की उम्मीद टिकी हुई है, हाँ, उनके विश्वास पर खरा उतरना है। और निश्चित रूप से शिक्षा, स्वास्थ्य पहले हम उसको प्राथमिकता देंगे। शिक्षा रहेगा रोज़गार आएगा, स्वास्थ्य रहेगा तो निश्चित रूप से अगर नहीं कहता है कि साफ मस्तिष्क में, स्वच्छ मस्तिष्क में आप जैसा खाइएगा तो वैसा आपका शरीर रहता है। तो मेरे समझ से ये होना भी चाहिए। और पूरी तरह से जाति पाति धर्म से मुद्दा हटा के, हाँ, पंचायत में उसको उसके आधार पर हर वो चीज़ मिलेगा, चाहे कोई हो, गरीब, पीड़ित, शोषित, हाँ। लेकिन ऐसे में पहले इस सब में महिलाओं को प्राथमिकता दी जाएगी, क्योंकि महिला जो हम लोग के विकास की प्रथम पाठशाला होती है, घर से ही शुरुआत होता है किसी का। हम लोग चाहेंगे कि महिलाओं के स्वराज स्व रोज़गार पे हम जोर देंगे, पहले प्रयास करेंगे कि रोज़गार का अवसर मिले महिलाओं को। और जो भी कोरोना के लॉकडाउन में जो भी बाहर से अंदर आए हैं उनको हम अपने ही गांव में किसी भी रोज़गार में उनको रखें, ताकि हम लोग मिलजुल कर एक आदर्श पंचायत बना सकें।
पाँच साल के दरमियान क्या कुछ ऐसा कार्य नहीं हुआ है जो आप खुद ये जनता के बीच आए हुए हैं? थोड़ा उस, उस पर कुछ बोल सकते?
पाँच साल के बीच, तो बड़ा अच्छा सवाल पूछ लिए। हम तो बोलते हैं कि एक बार आप माइक लीजिए और घूमिए, कोई ऐसा काम है जो हुआ ही हुआ ही नहीं है। आपको विश्वास होगा नहीं होगा कि हमारे पन लोग का रुपया घटता है, हमारे मुखिया जी डेढ़ डेढ़ करोड़ रुपया लौटा दिए।
यानी डेढ़ डेढ़ करोड़ रुपया लौटा दिए और आप घूम सकते हैं जाकर, और जो भी काम हुआ वो तो देखने की चीज़ है। जनता के बीच में जाइए, जनता से पूछिए, उनसे जुड़िए ना। हाँ, लेकिन हाँ, चौक पर न जाकर अंदर जाइए, महिलाओं से पूछिए, उनके पद, महिलाओं से पूछिए सर, यानी बोले ना कि हमको शुरुआत यहाँ पर जीरो से करना होगा। हमारा पंचायत दुर्भाग्यवश जो सबसे आगे हुआ करता था, अभी हाँ पंचायत एक तो है लेकिन नंबर की संख्या में सबसे अंतिम पायदान पर खड़ा हो गया है। तो समझ लीजिए कि उसको हम लोग फिर से चालू करेंगे। हाँ, कुछ काम हुआ लेकिन लेकिन उसका गुणवत्ता को देखा जाए तो मेरे समझ से कोई काम नहीं हुआ। आप खुद देखिए वहाँ पर जाकर, हाँ, आपको हम तो कहेंगे कि ना कभी आइए मौका निकाल के आप जनता से बात कीजिए, रूबरू होइए उनसे, हाँ, आप पूछिए उनसे, देखिए आपको जवाब मिलता है।
अगर जनता आपको अपना आशीर्वाद देती है तो आप किस तरह का जनता के कार्य पर उतरिएगा?
देखिए, हम समाज सेवा में लगभग बहुत दिन से जुड़े हुए हैं। हमारा ये हमारा एक शुरू से भी रहा इच्छा कि हम इतना तक जानते हैं कि अगर आपको सुरक्षित रहना है तो अपने पड़ोसियों को रोज़गार देना होगा आपको। तो निश्चित रूप से हम इसी तर्ज पे काम कर रहे हैं कि नहीं कहता है सबको मिले एक समान शिक्षा, रोटी, कपड़ा और मकान, चाहे कोई हो, सबको बराबर मिलना चाहिए हर चीज़। और निश्चित रूप से हम हर लोगों की, मेरे पंचायत के हम पहला प्राथमिक ये भी करेंगे कि योजना हो या जो काम हो सरकार पर डिपेंड कर रहा है, लेकिन हमारे समय में हमारे पंचायत का कोई बच्चा शिक्षा के अभाव में वो अपनी पढ़ाई नहीं रोक सकता, रुकेगा। चाहे उसको सरकार मदद करे या न करे, हम उसको अपनी निजी से संपत्ति से हम हर बच्चे को स्कूल भेजने का काम करेंगे और प्रयास करेंगे पंचायत में किसी भी घर का चूल्हा एक शाम के लिए भी बंद ना हो। एक सूखी रोटी ही खिलाएंगे लेकिन चारों टाइम खिलाएंगे, यही रहेगा मेरा प्राथमिकता हर चीज़। और बाकी जब बच्चा शिक्षित होगा तो भविष्य तय कर लेगा अपना, वो जब शिक्षा का अलख जलेगा पंचायत विकास होगा। ये जाति पिछड़ापन ये सब कहने की चीज़ें इसके उलझा कर रख देता है लोगों को। जाइए, बच्चा क्या कहते हैं आपको सड़क पर मिल जाएगा घूमते हुए। छोटे छोटे बच्चों से आपसे प्रचार करवाया जा रहा है। हम तो कहना चाहेंगे कि मानवाधिकार जो भी बच्चों की जो भी है, सरकार जो भी इसको देख रेख कर रही है कम्युनिटी, एक बार आए और देखे किस तरह से बच्चों के बच्चों के भविष्य के साथ लतमर लतमर्दन किया जा रहा है, आप देख सकते हैं। और जो भी अवैध कारोबार पंचायत में हो रहा है, हाँ, उस पर हम लोग रोक करें, रोक लगाएंगे और मेहनत के आधार पर, हाँ, उसके गुणवत्ता के आधार पर हम लोग सारा काम करेंगे और उसको उसका स्थान देंगे।
आपका अच्छा चुनाव चिन्ह भी मिला है, कलम और दवा छाप। तो इसमें एक रीज़न ये है जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का आप जो जिस तरह से फोटो लगा के इसका, इस पर क्या आप बोलना चाहते हैं?
बहुत अच्छा सवाल है, हमको तो लग रहा था अभी तक आप पूछे काहे नहीं। हाँ, ये हैंडबिल पर पंचायती राज के इतिहास में पहली बार हुआ है। चुनाव हम लोग इसको महापर्व कहते हैं, पाँच साल में एक बार मनाया जाता है। और अच्छी एक चीज़ बताइए, अभी दुर्गा पूजा हो रहा था तो दुर्गा पूजा में दुर्गा ही की मूर्ति लगाते हैं कि हनुमान जी की मूर्ति लगाते हैं? दुर्गा जी की लगाते हैं। और ये महापर्व जो भी होता है, अपने ज़िंदगी के लाइफ में पहली बार हम पंचायती राज में पूरी तरह से इंटरफेयर करने का जा रहे हैं, उसमें भाग ले रहे हैं, तो हमारे लिए प्रथम है। तो उस महा जो मना महापर्व जो हो रहा है, जिसको चुनाव कहते हैं, ये अधिकार संविधान सब का सब बाबा साहेब का देन है। तो भला बताइए, उस पर्व में भाग लेंगे तो मेरे लिए इस महापर्व के तो भगवान बाबा साहब अंबेडकर हुए, तो भाई भला उनको हम कैसे छोड़ सकते हैं? हाँ, और बाबा साहेब अंबेडकर का फोटो हर सवाल का जवाब है जो लोगों के मन में उफान मार रहा होगा। एक बार बाबा साहब के फ़ोटो को देखे, उसको सारा सवाल का जो भी उसका संदर्भ का सवाल है उसको उसका जवाब मिल जाएगा। क्योंकि उनका तो सिद्धांत ही था, शिक्षित रहो, संगठित रहो। हाँ, शिक्षा वो शेरनी का दूध है, जो पिएगा वो गुर्राएगा। तो निश्चित रूप से एक अच्छा संदेश हम तो चाह रहे हैं कि बाबा साहब हर घर में रहें, सीखे लोग उनसे।
तो शिक्षा पे आपका विशेष ध्यान रहेगा?
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से शिक्षा पर विशेष ध्यान रहेगा। आपको बोले ना, अपने पंचायत में हम किसी की शिक्षा पैसे के अभाव के कारण उसको रुकने नहीं देंगे, चाहे हमको इसके लिए अपनी निजी संपत्ति से क्यों नहीं देना पड़े, लेकिन हम देंगे और बड़ा और शिक्षित करेंगे। हमको लगता है कि और चाहते हैं कि ये सिलसिला जारी रहे। हर पंचायत में जो भी समृद्ध लोग हैं अपने आसपास के बच्चों को शिक्षित करें, हाँ, उन्हें गोद लें। हमको लगता है कि तभी जाकर ना, नहीं कहता है कि वो भारत बनेगा जिसको विश्व गुरु का लोग सपना लिए जो बैठे हुए हैं, हाँ, और सपना यथार्थ में बदल सकता है।
अभी आपको पूरे बिहार दिख रहा है, तो मेरे चैनल के माध्यम से आप पूरे मतलब क्या कहना चाहते हैं?
आपके चैनल के माध्यम से हम कहना चाहेंगे भाई,
जनता से क्या मांग करते हैं?
जनता से मांग करते हैं भाई, आप लोग अपने अपने घरों में कलम का प्रयोग, कलम दवातों का प्रयोग कीजिए। कलम से तकदीर लिखा जा सकता है, कलम से किसी की तकदीर मिटाई जा सकती है। और दवात में जो रंग होता है, यानी जो भी गलत काम करता है उसके चेहरे पर दवात का रंग फेंक दीजिए तो वो बेदाग, वो दाग ही दाग लग जाता है। और कलम तकदीर है, तस्वीर है भारत की। और हम चाहते हैं कि इस कलम से हर व्यक्ति कलम पकड़े तलवार छोड़े, सारा समस्या का समाधान हो जाएगा। कलम पकड़े और देखिए भविष्य किस तरह से अच्छा होता है। और निश्चित रूप से हम तो बहुत भाग्यशाली हैं कि कलम और दवात बहुत भाग्यशाली लोगों को मिलता है। ये तो चुनाव चिन्ह चुनाव चिन्ह ही नहीं, ये तो हमारा नहीं कहता है कि जो जैसा है उसको उसके अनुरूप मिलता है। और इस पर संजोग से हुआ है, जो जैसा कैंडिडेट हैं उनको उन्हीं के अनुरूप से उनका छाप मिला है। अब आप लोग अपने मुताबिक उसका कर लीजिए, जवाब मिल गया होगा जो देखने वाले होंगे।
ठीक है, आप इनका पक्ष सुन लिए और जान लिए, अब आपके आगे सब कुछ है, जनता भगवान होते हैं। ठीक है, आप बने रहिए BT News Bihar के साथ, मैं आपके साथ गोपाल कुमार।